Hi Guys, आपका Beauty Forever में स्वागत है मैं आज का वीडियो हिंदी में करना चाहूंगी क्योंकि ये वीडियो स्पेशली मेरे उस ओडियन्स के लिए है जो हिंदी में वीडियो देखना पसंद करते है So please मेरे चैनल को please subscribe किजे, like किजे मुझे please 1000 subscribers के लिए please support किजे guys तो आज का वीडियो हमारा है ये Maybelline Super Stay Matte Ink Lipstick in the Shade 25 Heroine ये एक बहुत अच्छी lipstick है guys This was recently launched by Maybelline और मुझे lipstick इतनी ज़्यादा पसंद है कि literally जब मेरा कुछ important function होता है और मुझे पता है कि मैं बहुत ज़्यादा खाने वाली हो जैसे dinner, lunch, etc. तो मैं ये lipstick यूज करती हूँ और ये lipstick मुझे कभी भी disappoint नहीं करती है So guys, let us have a closer look at it So इसके packaging काफी sleek है, a matte packaging है और इसका packaging color coded है कि जो आपको ये color है वो अंदर lipstick का same मिलेगा So हम shade को ज़रा नजदीक से लिखेंगे So guys, focus करने के बाद, you can see यहाँ पे shade mention किया है, that is 25 heroine और ये बहुत अच्छा red color है और हम देखेंगे कि इस पे details क्या specify किया है So guys, इस lipstick पे details specify किये हूए है जैसे MRP, इसके MRP 650 रूपीज है और इसका 5 ml quantity है Which is very nice और इस पे manufacture date और expiry date भी Use before date भी mention किये है Which I really, really like क्योंकि मैं I don't want to use an expired product So it is amazing that company इसको specify करते है और ये एक तरह का sticker जासा है ये emboss नहीं है guys मतलब lipstick पे emboss नहीं है और ये मैंने लाइका से लिया है For around 5.50 or something मुझे कुछ discount मिला था तो kudos for that guys So guys, coming to the shade of the lipstick मैं आपको इसका swatch दिखाती हूँ लेकिन शेड से पहले हम इसका अप्लिकेटर के बाद में बात करेंगे इसका है एक doe foot applicator Which is very convenient और इस अपने अपने inner corners लिप्स के inner corners में जाके बहुत अच्छी तरह से लिप्स्टिक लगा सकते है क्योंकि ये ये लिप्स्टिक है guys So it is very important कि इसका एक बहुत अच्छा अप्लिकेटर हो अब मैं आपको इसका swatch दिखाती हूँ अपने हाथों पे So guys, इसका ये swatch है, you can see कि इसकी बहुत सारे glossy type of finish है which will after drying become matte that is what I have experienced guys और one more thing मुझे इस लिप्स्टिक के review में specify करना है कि बहुत सारे लोगों ने recently बोला है, मतलब यूटूबर्स ने कि ये लिप्स्टिक उनके लिप्स पे crack हो रही है और uncomfortable है इस लिप्स्टिक की ट्रिक ये है मतलब मैंने भी पहले वो ही mistake किया था और इस लिप्स्टिक की ट्रिक ये है कि आप बहुत ये पतला लियर लगाओ और let it dry और फिर आप अगर आपको चाहिए extra pigmentation तो आप एक extra layer लगा सकते हो but don't go with an बहुत थीक लेर के साथ पहले मत जाओ, let it dry so this is the trick और अगर आप ऐसा इस ट्रिक को फॉलो करो कि गाई तो इस लिप्स्टिक भीडास on your lips forever and it will stay put guys after drying even if you eat even if you do anything you drink it will not transfer guys until and unless you rub your lips with a tissue it will obviously come off but even if you eat a lot of meal like if you have a very heavy meal तो आप देख सकते हैं कि यह लिप्स्टिक थोड़ी ड्राइ होने लगी है और ग्लॉसी फिनिश है थोड़ी थोड़ी कम हो रहा है तो हम मैं आपको एक स्वाच दिखाती हो तोड़ी देर के बाद जब इसका लॉसी फिनिश कंप्लीटली चला जाएगा आप देख सकते हैं कि यह लिप्स्टिक कंप्लीटली ड्राइ हो चुक है और यू कन सी एट इस सेटल्ड मैट यह लॉसी फिनिश नहीं है ऐसे यह लिप्स पे भी बहुत थोड़ा सा टाइम लेते हैं स्टैट होने में और देन यू के वेरी मैट फिनिश होने हैं तो गाई आ आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलेगा थैंक यू बाई